पूरे दुनिया में चल रहा और लोग भूत इन्बॉक्स कर रहे थे इसके बारे में शुरू में हम लोग थोड़ा हस्दी है थे इस पर क्या बनाएंगे लेकिन पब्लिक कितनी सीरियस होगे कि हम लोग सोच लिए कि यह जोग को आज ज़रा डिक्लासिफाई करेंगे और वो वो है दमिस्टीरियस मोनोलिट्स जो पूरे दुनिया में नजर आ रहे हैं एक सिंगल कार्व स्रक्चर रहता पत्थर से हो मेटल से हो अभी फिलाल जो है वो मेटालिक एक सिंगल एक स्रक्चर है और खासियत क्या है रात और रात यह गयब भी हो जा रहा तो उसके इंस्ट वीडियो शुरू है नहीं शुरू लेट्स स्टार्ट विडियो जो बहुती परिशान वाला साल था खतम होने पर आ रहा और 2021 अप स्टार्ट हो रहा और उसके आद आगा यह मिस्टीरियस इलियन वाला मोनोलिट अब पब्लीक बहुर इनको भाई वापीस 2020 वाला तो यह थ यूटा जो है अमेरिका में एक जगा है लोकेशन वहां का फेडरल बेरियो आफ लांड मैनेजमेंट यह साइंटिस्ट रहते जो जमीन के रॉक फार्मेशन्स लांड्सकेप्स जेग्रफिक लोकेशन्स यह स्टी करते तो लोग प्लेन में से जाते जाते देखे ना नीचे एक हिस्से में चमकरा बोले लोग तो यह लोग लांड करें आप पे जब जाके देखे आप यह लोग शौक हो गए कि एक मेटानिक मॉनलित बनावा है उपड़ से सुझाए कोहिन और रिनो बोले येस कोहिन और बोलोंगे माल बोलोंगे सीधा देखके तो लांड करने पे परिशान ये इतना बड़ा हाइट का स्टील का इस्रक्शर है क्या और एक डेजर्ट एड़िया और इनक्सेबल टॉमन पब्लिक बोले लोग मनलब कि आम आदमी वहां आसानी से नहीं जा सकता तो ये लोग गये वहाँ पर इसके आपर रिसर्च करींगे बोले क्योंकि उस इसके बाद जब ढूंड निका लेते वाइरल हो गया था क्लिप यह गयब हो यह यूटा जगा इंडिया में आती ही क्या नए नए अरे नए चंद दिन में एक चीज गयब हो गयी तो सुचना वार नाने तरह यह नॉमबर 27 को जब गयब हो गया तो एक हंगामा स्टाट हो गय अब आज फिर नेदलेंड में भी एक नया सी साइट पे यह अपीर हुआ और यूजिली कॉन से लोकेशन पे जहां पब्लिक आसानी से नहीं जासा यूटा का जो पब्लिक सेफटी डिपार्टमेंट है वो लोग यह अनौन्स करे थे कि यह कोई प्रांक हो सकता या स्टानल क्यूब्रिक जो है एक बहुत मशूर हॉलिवोड का डारेक्टर था 2001 अस्पेस ओडिसी 1960 में बनाता हूं और उसके ग्राफिक्स अगर देखे तो आज के टकर के ग्राफिक्स है अगर आपको इनकीस पता नहीं स्टानलिक क्यूब्रिक कोन है मशूर मून लांडिंग का उन् अगर देखागा तो एक बहुती मशूर जो रिमर फेरी वो है कि यह थोड़े बहुत आर्टेस्ट जो उनका आर्टवर्क बताना चाहरी है यह एक मुव्मेंट था एक ग्रुप था लोगों का लैंड आर्ट मुव्मेंट बोलके अज भी है अभी तक है तखरीबन 1960 में यह मुव्मेंट चाल हुआ था ग्रुप आफ आटिस्ट क्या करते हैं वो लोग जमीन के नाशनल एलिमेंट को लेकर आटवर्क बनाते और आटवर्क बना के ऐसी जगह रखते जो के आम पबलिक की जगह नहीं रहती कुछ तो भी एक ऐसी अजीब अजूबा वाली चीज बना अपने इंडिया में शुरू से लांड आट मुव्मेंट पूरे रोडां बरबाद नालियां रोड पे अच्छा मैं सम्झाया अलग आटिस्टिक है अपने आट रही बात क्यूंके यूटा का एक मशूर आटिस है जिसका नाम है जॉन मेक्राकन और ये आटिस्ट जो है ना उसको साइंस फिक्षन से बहुत मौपत है और ये भी वो मुमेंट का एक हिसेदार है समझे तो बोल रहें कि शायद इसका हो सकता है ये काम अब इसके बाद जो दुसरे कंट्री स्टेट्स में निकल रहे हैं मोनोलिट वो किसका आट वागे नहीं मानूँ तो एक तो आप अब अगर एक आर्ट अच्छा रहा ना वो क्या था वो वेल्डिंग मारे अब अगर देखा गया तो ये आर्टेस की अल्रेडी 2011 में मौत हो चुकी तो कहा जाता है शायद उन्हें मतलब उसके मनने से पहले ऐसा कुछ खायश थी बना के या उसका कोई फैन बनाया क्योंकि इसको science fiction से बहुत महपत दी अच्छा हो सकता हिन्हें वो जगा बनाया और आज नजर माई प्रोवेशन है क्योंकि अब आप देखो suddenly एक चीज़ी spot out हो गई और social media पर एक दम आक्यों इसा फैल गए और सदले एक मूवी बाहर रहा जाते हैं अब यह देखे नहीं आपने इसकी क्या मूवी क्या मूवी है तो हो सकता शायद एक नहीं अब स्टार वार्स तो हम तो देखे नहीं स्टार वार्स पाइसार निया स हो सकता है सब्लेमिनल अडवर्टाइजर अब के सबकॉंशिस जवाब करें तो हो सकता कुछ एलेंटाइग मूवी बना रहे तो उसकी तयारी होंगी है तो उसकी तयारी होंगी है थर्ड पॉइंट है क्या यह होक्स या प्रांक है क्योंकि इससे पहले भी ऐसे मिस्टीरिय डिजाइन्स और जोमेट्रिक पाटन्स को यह दुनिया में पाए गया थे एक जगह ने कई सारे जगहों पर जो फाम फील्ड रहते जहां पर घास हो सुब रहता क्रॉप सर्कल्स बोलके मश्यूर है यह बहुती कॉंप्लेक्स जोमेट्रिक डिजाइन्स थे जहां पर स्ट इसका पूरी दुनिया में रहा लेकिन 1991 में दो लोग है इंग्लिश में जिनका नाम था डेविड बावर और डेविड चोर्डी क्या चोरली शुर है नाम में इसके तो यह लोग क्लेम करें थे कि हम रसी और लकडी वुडन प्लाइक लेके डिस्टेंस नाप नापके ऐसा पूरे बनाते थे तो ऐसी पब्लिक को कन्फियूस करने एक रहता ना एक मज़ा एक क्रेट करने उनको उनके आटवर्ग बताना था और पुरा वर्ड को कन्फिजन में दाना था लेकिन देखा गया तो उनके अलाव भी दुनिया में कई जगा पर पा गया और फॉर्थ प्लाइन हिस्ट्री में यूस का जो नासा है जो स्पेस एंजिंसी है फर्स्टाइम वो लोग रिलीस करें फोटेज जिसमें वो लोग बताए कि कुछ अनाइंडिंटिफाइड फ्लाइं अब्जेक्स है यू एफो जिसको बोलते और वो लोग ये क्लेम करें फोटेज बता प्लाइक थी और जो पाइलेट जो फिल्मा रहे थे वो लोग खुद भी शॉक है यह क्या उसको पूरा ट्रैक कर रहे थे लो कैमराज में फाइटर जेट से तो मिस्टीरियस अपिरेंस और डिसपेरेंस आज तक इन्विस्टिकेट करें तो नहीं समझना है ये नासा कि वाखई इस्राइली और अमेरिकन जो इंटेलिजन्स है ये लोग पिछले 30 साल से वाखई एलियन से कम्यूनिकेशन दोनों एक दुसरे को हेल्प कर रहे बोलके इन्हें क्लेम करा अच्छा कोई हैरागरा नहीं है नहीं है हेड आफ स्पेस सेक्यूरिटी एजेंसी है मोन इन्हों से परस्नली पूछे तो एलियन जैसी चीज़ तो है तो अब तक आजाता था अपने कु नहीं माल तो हम तो विलीफ करते परनॉमल में जैसे के जिन्स है शाय ये तो है वैसे भी हमार पास है बिलिक चीज का हो सकता कि उससे कम्यूनिकेशन ये लोग करते होंगे क् बिलीफ क्या है ब्लाक माचिक और रही बात हम लोग एक पहले वीडियो बनाए थे मोनलिप तो नहीं ओबलस्क बोलके एक चीज है जो यूजुली यह फ्रीमिसंस वगेरा लगाते एक नेगेटिव अनर्जी पॉल आट करने जमीन पर वाशिंग्टन ऐसे तमाम ऐसे यूस मे आटी आटी ऑफ दे फ्रीमिसंस बोलके पॉसितिव नेगेटिव अनर्जी वो तो जन्यून है वो चेक आट सकते हैं मॉनलिप का क्या खसा है वो तेन मॉनलिप इस दिस केस इस कर दाम अदोल तो हम लोग की सबसे यह अंदाज आए के होक्स या प्रांक है यह जो आर्ट वो लोग एक दुसरे को कमिलेट करके आर्ट मॉनलिप करके यह अंदे तो वो दुसरा पॉइंट जैसा बोले मॉवी का इंडरेक्टिक अड़र्टिसिंग जो भी मॉवी आना ली कुंसी आरी की कहता है और एक स्पोट होए बाद हर जगा एक जगा एक चले जारा उसे पहल लेकिन पहली बाद वो थुकते भी नहीं उसको चुठा के दाल देते स्क्राब में नहीं डाल भी देटेटे जीदा तुकड़े करें उसको डाल देते उसका भाई दो डबल आपल दो कीमेंट चार गोल फैक बाबाचीता जरा इते बोलके उत्ते मेंच कर देते ते अपनी अपने हिसाप से किमेंट करो नेंचे कि आपको क्या धीकता जोके इसकी पिछे干़े और क्या राज़ें हैंञे हूद तो और प्लसंद आ है थो प्लाज़मन प्लेूर ईटिपी शे शे או की टो सब्स्रेबत वर्ट चैनल का उपर आंग ए नीचे कहा आपने वीडियो मेंग क कर दो कर दो